हेलो प्यारे साथियों, welcome back. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे। प्यारे साथियों, मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल को लेकर एक अपडेट आई है, उसके फिजिकल को लेकर आपको जानकारी होगी कि इसका 23 सितंबर से इसका फिजिकल स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन इसका रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आई है जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप मध्य प्रदेश पुलिस की फिजिकल की अगर आप तैयारी कर रहे हैं। साथियों, आपके 23 सितंबर से फिजिकल स्टार्ट होने थे, लेकिन भारी बारिश को देखते हुए, बाढ़ आ रही है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, पानी है, आप देख रहे होंगे सड़कों पे पानी, खेतों में पानी, पानी पानी चारों तरफ है ना। उस सभी को देखते हुए गवर्नमेंट ने यानी कि मध्य प्रदेश सरकार ने और आपके भर्ती बोर्ड ने आपके हित में एक डिसीजन लिया है। वो डिसीजन ये है कि आपके कुछ फिजिकल डेट्स को आगे बढ़ाया गया है, यानी कि कुछ बदलाव किए गए हैं, कुछ परिवर्तन हुए हैं, संशोधन हुए हैं ना, तो उसके बारे में जान लेते हैं। हालांकि आप तक ये न्यूज़ पहुंच चुकी होगी कि आपका जो फिजिकल 23 से स्टार्ट थे वो कब से हो रहे हैं, कितने डेट बदली गई है, क्या वो सभी जानकारी आप तक पहुंच गई। लेकिन अगर नहीं पहुंची है तो मैं आपको बता देता हूँ, है ना। मध्य प्रदेश पुलिस फिजिकल 2024 के बारे, बारे में बात कर रहा हूँ। फिजिकल दिनांक की अगर मैं बात करूँ तो 23 सितंबर 2024 से आपके स्टार्ट थे, है ना, जो चलते आपके 9/11/2024 तक, यानी कि 9 नवंबर 2024 तक। लगभग 50 दिन का समय इसमें दिया, पूरे 50 दिन का, कि 50 दिन आपके फिजिकल चलेंगे। अब इसमें कुछ छुट्टियां भी थी या अवकाश की अगर मैं बात कर लूँ, जैसे 29/9 का अवकाश था, 3/10 से लेकर 15/10 तक अवकाश था, 22/10 का अवकाश है और 28/10 से लेकर 3/11 तक अवकाश था। यानी कि मैं कह सकता हूं लगभग 22 दिन की छुट्टी इसमें थी। 50 दिन का आपको समय पूरा दिया गया, 22 दिन की छुट्टी थी, लगभग 28 दिन, यानी कि एक महीना कह सकते हैं, एक महीने आपके फिजिकल चलते। लेकिन भारी बारिश को देखते हुए अब कुछ फिजिकल डेट्स में परिवर्तन किया गया है। वो परिवर्तन क्या है, कौन-कौन सी डेट्स हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। क्योंकि हमने देखा था कि हमारी कुछ डिटेल्स आई थी जिसमें हमको ये बता दिया गया था कि हमारा फिजिकल कब है, कहाँ हमारा फिजिकल होगा, किस सेंटर पर, किस डिस्ट्रिक्ट पर होगा। जिन बच्चों के 23 तारीख से फिजिकल है वो तो बिल्कुल रेडी पोजीशन में बैठ गए कि हमारा 23 से फिजिकल है, लेकिन ऐन वक्त पर डेट परिवर्तन हो गई, तो वो कौन-कौन सी है उनके लिए भी बता देता हूँ। देखिए, जिन बच्चों का 23/9/2024 को फिजिकल था उनकी फिजिकल की डेट बदल गई है। जिनका 24 तारीख को था उनकी बदल गई है 25, 26, 27 और 28/9, यानी कि कंटिन्यू 23 तारीख से लेकर 28 तारीख तक जिन बच्चों के फिजिकल थे उन बच्चों की फिजिकल की डेट में परिवर्तन हुआ है, संशोधन हुआ है, यानी कि अब उनको और ज्यादा समय दिया गया है, है ना। लेकिन अब स्पेशली कोई समय नहीं दिया गया कि स्पेशल में कोई समय दिया गया, नहीं, ये बारिश को देखते हुए बाढ़ बाढ़ आ रही है, बारिश हो रही है बहुत ज्यादा। अब ये कब होंगे फिजिकल ये भी जान लेते हैं। जिन बच्चों का 23/9/2024 को फिजिकल होना था, अब उनका फिजिकल होगा 11/11/2024 को, यानी कि 11 नवंबर 2024 को। जिन बच्चों का 24/9/2024 को होना था उनका होगा 12/11/2024 को।
है ना। ऐसे ही बिल्कुल क्रम से चलते रहेंगे। जिनका 25 तारीख में होना था 25 सितंबर को, उनका होगा 13 नवंबर को होना है अब उनका, है ना। जिन बच्चों का 26 सितंबर को होना था उनका 14 नवंबर को होगा अब, है ना। और जिनका 27 सितंबर को फिजिकल था उनका 16 नवंबर को उनका फिजिकल होगा, है ना। जिनका 28 को होना था उनका हो जाएगा 17/11 को। अब इसमें भी अवकाश दिया है 15/11 का अवकाश है, यानी कि क्रम से नहीं दिया गया है। जैसे क्रम से डेट चेंज की गई है 23, 24, 25, 26, 27, 28, उस तरह से क्रम से डेट आगे नहीं बढ़ाई है, बल्कि क्या कर दिया है, एक अवकाश रख दिया बीच में 15/11 का, है ना। तो आप अच्छे से देख लीजिए, मेरे लेफ्ट साइड में आपको वो आदेश, वो नोटिस शो हो रहा होगा जिसके माध्यम से बताया गया है कि आपके ये फला फला, मतलब ये जो आपकी डेटेज हैं, है ना, इनमें परिवर्तन यानी कि बदलाव किया गया है। तो मेरे लेफ्ट में आपको शो हो रहा होगा। साथ ही साथ आपको वो भी नोटिस शो होगा जो पहला नोटिस था जिसमें 23 तारीख से लेकर 23 सितंबर से लेकर 9/11 यानी कि 9 नवंबर तक फिजिकल के लिए बताया गया था। वो दोनों आपको बार बार शो हो रहे होंगे, है ना। तो आप देख सकते हैं, आप अगर अभी भी आपकी तैयारी में कोई कमी रह गई है तो आप अच्छे से तैयारी कर लें। इनको बहुत ज़्यादा समय दे दिया गया, यानी कि लगभग डेढ़ महीने के समथिंग खुदा दिया है ना। तो अब आप अच्छे से अपनी तैयारी कर लें। जो बच्चे देखिए सिर्फ 28 तक बदलाव है, जिन बच्चों का 29 में होना है ना, देखिए इसमें और क्या कहा है, 29 नौ का भी अवकाश रहेगा, है ना। 28 तक तो है ही, 29 नौ का भी अवकाश है। अब जिन बच्चों का 30 तारीख को फिजिकल है वो फिजिकल देने के लिए जाएंगे, है ना। 30 में है, 31 में है, 1 में है, 2 तारीख में है, फिर 3 तारीख से आपका छुट्टी हो, हो जाएंगे, है ना। तो अब आप इसको देख सकते हैं और अच्छे से अपनी तैयारी कर लीजिए। बस यही आपको बताना था, यही अपडेट थी आपके लिए और बेस्ट ऑफ लक, बहुत ज़्यादा धन्यवाद।